हेलो चिल्रेंग, I hope you all are fine चिल्रेंग, in multiplication तोडेंग, we will learn how to solve word problems in multiplication तो बच्चो, आज हम लोग सीखेंगे कि multiplication में word problems को हम कैसे solve करते हैं तो यहाँ पे देखिए, बोट पे एक question दिया, example के तो there are 172 balls in a box, how many balls will be there in 345 such boxes तो बच्चो, यहाँ पे देखिए, question क्या पूछ रहा है, यह कह रहा है कि एक box में, कितने balls हैं बच्चो, 172 balls एक box में रखे हुए है फिर कह रहा है कि, how many balls will be there यानि कि 345, अगर boxes हमने लिया, तो उसमें कितने balls आएंगे यह हमारा question है, तो यहाँ पे देखिए, solution क्या होगा इसका तो सबसे पहले देखिए, number of balls in a box यहाँ पे देखिए, एक box में कितने balls हैं, हम पहले वो लिखेंगे तो एक box में देखिए, यहाँ बताया गया था, कि एक box में 172 balls हैं, तो हम यहाँ पे 172 लिखेंगे फिर देखिए, number of boxes, अब क्या पूछ रहा है कि, उसके पास कितने 345 such boxes हैं, तो number of boxes कितना हो जाएगा, 345, अब देखिए, जो question है, question क्या है कि, hence total number of balls, यह हमें नहीं दिया गया है, कि इन 345 boxes में कितने balls आएंगे तो यहाँ पे देखिए, इसी को हमें find out करना है, तो यहाँ पे यह दिया हुआ है, if it is equal to 345 multiplied by 172 यानि कि, इन boxes को, एक box में कितने balls हैं, उससे हम multiply करेंगे तो फिर यहाँ देखिए, इसको हम place value के according arrange कर देंगे, 345 और उसके नीचे 172 और multiplication का sign लगाएंगे, फिर यहाँ पे देखिए, सब ones को ones से multiply पहले करेंगे देखिए, 25 जा 10 का 0, carry गया 1, फिर यहाँ देखिए, 24 जा 8 और 1, 9 आ जाएगा, फिर 23 जा 6 हम उतार देंगे फिर यहाँ पे देखिए, अब हम 7, जो हमारा 10th place पे है, तो यहाँ पे हम 0 लगा देंगे अब देखिए, 75 जा 35, यहाँ से उतारेंगे 10 से, तो यहाँ देखिए, 10th place पे 5 उतारेंगे, फिर carry गया हमारा 3 फिर देखिए, 7, 4, 28, 28 में हम 3 add करेंगे, तो हमें मिल जाएगा 31, 31 का 1, carry गया 3 फिर देखिए, 3, 7, 21, 21 में हम 3 add करेंगे, 24 हम पूरा उतार देंगे इसके बाद देखिए, अब हम 1 से multiply करेंगे इन तीनों को, यहाँ पे देखिए, 1 की place value 100 है यहाँ से तो यह दोनों place को हम यहाँ पे 0 उतार देंगे, इन दोनों place पे, 1s पे भी, 10s पे भी, अब यहाँ देखिए, 100 से हम लिखेंगे 9 plus 5, 14 का 4, carry गया 1, फिर यहाँ पे देखिए, 6 और 1, 7 और 7 और 5, 12 और एक carry एड़ करेंगे, 13 हो जाएगा, 13 का 3 उतारेंगे और carry गया 1 फिर यहाँ पे देखिए, 4, 4, 8 और 1, एक carry 9, तो यहाँ हम 9 उतार देंगे, और 2 प्लस 3, 5 तो देखिए, कितना हो गया, 59,340, हैंस, total number of balls will be 59,340, तो यह देखिए, 345 boxes में कितने ball आएगे, 59,340, तो इस तरह से हम multiplication में, जो word problems है, उसको solve करेंगे, Thank you